हम आज पढ़ने वाले हैं मेरे भाई हिंदी में क्या पढ़ने वाले हैं, आज हमारा जो टॉपिक होगा वो होगा समास। देखो समास के बारे में अगर देखा जाए, समास किसे कहते हैं, तो इसका मतलब होता है सम धन आश। ठीक है, सम की अगर सम धन आस दो शब्दों से मिलकर क्या बना है, ये दो शब्दों से मिलकर बना है क्या, समास। ठीक है, समास का शाब्दिक अर्थ अगर आपसे पूछा जाए कि इसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है, तो तब आप ये बता सकते हैं कि समास का शाब्दिक अर्थ होता है क्या, किसी चीज़ को छोटा करना, संक्षेप में लिखना, या हम कह सकते हैं क्या समस्त पद हो सकता है, या हम कह सकते हैं क्या, हम कह सकते हैं संपूर्ण पद, या हम कह सकते हैं क्या सामासिक पद। क्या कह सकते हैं, सामासिक पद। ये समास के शाब्दिक अर्थ है। देखो आपने एक लिखा, जैसे एक बड़ा शब्द लिख सकते हैं, जैसे गांव को गया हुआ, गांव को गया हुआ, ये तो हो गया एक बड़ा लिखा हुआ शब्द। और इसको आप ऐसे कह दो कि ये हो गया आपका ग्रामगत। ग्रामगत का मतलब क्या होगा, ये हो गया छोटा रूप, ये हो गया इसका क्या बड़ा रूप। तो इस तरह को क्या कहेंगे, ये तो हो गया आपका संक्षेप और ये हो गया आपका विस्तार। तो इस विस्तार वाली चीज़ को जब छोटा कर कर लिखते हैं तो इसी को समास कहा जाता है। ठीक है, ऐसे ही आप ये कह सकते हैं कि जैसे आपका एक शब्द लिखा हुआ है, शब्द क्या लिखा हुआ है आपका, जैसे मैंने लिख दिया माता पिता, क्या लिख दिया, माता पिता। तो इसमें क्या हो गया, एक शब्द हो गया, और एक शब्द के बाद आप कह सकते हैं दूसरा भी क्या हो गया, एक शब्द हो गया। तो ये दोनों मिलकर एक शब्द एक शब्द मिलकर क्या बन जाएंगे, ये दोनों मिलकर बन जाएंगे क्या, ये बन जाएंगे आपके समास। क्लियर है, क्या बन जाएंगे, ये समास बन जाएंगे। ठीक है, और जैसे एक शब्द हो गया माता, ऐसे समझो ये हो गया पिता, और हमने दोनों को ऐसे लिख दिया क्या, माता पिता। तो ये क्या हो गया आपका, इसको ही कह देते हैं हम क्या, समस्त पद। क्या कह देंगे, समस्त पद कह देंगे। क्लियर हो रही है बात, थोड़ी थोड़ी समझ में आ रही होगी। चलो अगर समझ में आ रही है तो बढ़िया है। चलो अब देखते हैं, देखो नया, जैसे आपका एक आ, मैं आ, लिख दूं, जैसे एक शब्द लिख दे रहा हूं मैं, मैंने लिख दिया आपका क्या, मैंने लिख दिया आपका चिड़िया घर। तो इसमें क्या हो गया, चिड़िया तो हो गया आपका एक शब्द, ठीक है, और ये आप कह सकते हैं कि ये हो गया आपका क्या, ये हो गया आपका एक पद, प्लस आप कह सकते हैं घर, ये हो गया आपका एक पद, एक पद। दोनों जब मिले तो दोनों के मिलने से क्या बन गया आपका, ये बन गया आपका चिड़ियाघर। और इसी को क्या कह देंगे, इसी को कहा जाएगा क्या, इसी को कहा जाएगा संपूर्ण पद। इसी को क्या कहा जाएगा, इसी को कहा जाएगा संपूर्ण पद। ठीक है, तो आप ये भी कह सकते हैं कि दो या दो से अधिक, इसकी परिभाषा की बात करें, दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक पदों का योग, दो या दो से अधिक पदों का योग क्या कहलाता है, तो दो या दो से अधिक पदों का योग क्या कहलाता है, दो या दो से अधिक पदों का योग समास कहलाता है। क्या कहलाता है, समास कहलाता है। क्लियर होगी बात। समास किसको कहेंगे, दो पद हों या दो से अधिक पद हों। दो पद वाले तो मैंने बता दिया, जैसे एक पद ये रहा आपका, एक पद ये रहा। दो से अधिक पद वाला और एग्जाम्पल बता देता हूँ मैं क्या हो सकता है। तो दो से अधिक, जैसे एक आ जाए, एक शब्द आ जाए जैसे निहत्था। निहत्था का मतलब बिना हाथ वाला नहीं होगा, ये हो जाएगा बिना हथियार वाला, बिना हथियार, बिना हथियार वाला। तो इसमें क्या हो गया, एक, दो और तीन, तीन शब्द हो गए। ठीक है, बिना हथियार वाला। ये उदाहरण अगर आपसे पूछे कौन से समास का है, अव्ययी भाव समास। इसके बारे में करेंगे बात हम कि अव्ययी भाव समास क्या होता है, वो अलग बात है। निहत्थे का मतलब क्या होगा, निहत्थे का मतलब हो गया आपका बिना हथियार वाला। ठीक है, अब तो ये हो गया समास। समास में कितने पद हो सकते हैं, एक पद, दो पद हो सकते हैं, दो से अधिक पद हो सकते हैं। जैसे मन, कर्म, वचन, तो ये क्या हो गया आपका मन, कर्म, वचन, ये तीन शब्द हो गए। तो इनसे ये तीन शब्द वाला भी क्या बन सकता है आपका, समास बन सकता है। ठीक, ऐसे ही अब आता है कि समास के भेद कितने होते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि समास के भेद कितने होते हैं, तो समास के भेद के आधार पर आप कह सकते हैं कि सर समास के भेद होते हैं कितने, आ, कुछ जगह पाँच दे रखे हैं, कुछ जगह छः दे रखे हैं, कुछ तत्पुरुष से समास के भी, तो टोटल इसके भेद जो होते हैं वो होते हैं छः। ठीक है, कितने होते हैं, छः। नंबर एक होता है आपका अव्ययी भाव समास। क्या होता है आपका अव्ययी भाव समास, अव्ययी भाव समास। दूसरा क्या होता है, दूसरा होता है आपका द्वंद्व समास।
ठीक है, दूसरा क्या होता है? द्वंद्व समास होता है। तीसरे की अगर बात करूँ तो ये क्या होगा? आपका होता है कर्मधारय समास। तीसरा होता है आपका कर्मधारय समास, कर्मधारय समास। और इसके अलावा चौथे की अगर बात करें क्या होता है, तो आप कह सकते हैं सर ये होता है आपका द्विगु समास। क्या होता है आपका? द्विगु समास होता है। और पांचवे की अगर बात करूँ तो क्या होता है? पांचवा होता है आपका तत्पुरुष समास। क्या होता है आपका? तत्पुरुष समास होता है। ठीक है, और छठे की अगर बात करूँ क्या होता है, तो छठा होता है आपका बहुव्रीहि समास, बहुव्रीहि समास। तो देखो मैंने कितने टाइप बताए इसके, ये होगा छह टाइप। अव्ययी भाव समास, ठीक है, अव्ययी भाव समास, द्वंद्व समास, कर्मधारय समास, ठीक है, कर्मधारय समास, इसके बाद द्विगु समास, तत्पुरुष समास और बहुव्रीहि समास। ठीक है, तो बेसिकली तत्पुरुष समास अपने आप में दो प्रकार का होगा, इसके बारे में बात करेंगे कि क्या होता है क्या नहीं होता। तो मुद्दा हम सीधा पकड़ लेते हैं आपका कि समास के भेद कितने होते हैं। तो आप क्या कहोगे सर समास के भेद होते हैं छः। क्लियर हो गई बात। इसमें नंबर एक समास <coughs> पकड़ते हैं अव्ययी भाव समास। ठीक है, कौन सा समास पकड़ते हैं? अव्ययी भाव समास पकड़ते हैं, अव्ययी भाव समास। कौन सा समास पकड़ लिया हमने? अव्ययी भाव समास पकड़ लिया। अव्ययी भाव समास क्या होता है? जिस समास में पूर्व पद प्रधान होता है, ठीक है, हम क्या कहेंगे, जिस समास में, जिस समास में पहला पद प्रधान होता है, ठीक है, जिस समास का, जिस समास का पहला पद प्रधान, जिस समास का पहला पद जो है वो क्या होता है, प्रधान होता है। जिस समास का पहला पद प्रधान होता है उसे क्या कहा जाता है, उसे अव्ययी भाव समास कहेंगे। अभी सम, अब रुको तो सही यार, अव्ययी भाव एकदम से कैसे समझ में आ जाएगा, एक सेकंड रुको, क्या होगा, पहला पद क्या होता है, क्या क्या होती हैं चीज़ें, उसके बारे में बात करेंगे। ठीक है, अव्ययी भाव समास, जैसे आपका उदाहरण मैं बताऊं, अभी आगे चल के इस पर बहुत सारी चर्चा करेंगे। आ प्लस जीवन, ठीक है, तो आ का मतलब यहाँ है भर, या इसका मतलब है पूरा। तो आप ये कह सकते हैं कि इसमें जीवन प्रधान है या आ सब पूरा जीवन, जीवन भर आ प्रधान है। तो इस आधार पर आप ये कह सकते हैं कि ये क्या हो गया, अव्ययी भाव समास। क्यों? क्योंकि इसमें क्या हो गया, पहला पद प्रधान हो गया। क्या हो गया इसमें, पहला पद प्रधान हो गया। ठीक है, क्या हो गया, पहला पद प्रधान हो गया। क्लियर है इतनी बात। अब यही भाव समास, ठीक है, तो इसमें और भी कह सकते हैं और तरीके से भी कि इसमें क्या होता है, पहला पद प्रधान, कई जगह ये होता है पहला पद प्रधान, कई जगह ये होता है पूर्व पद प्रधान, पूर्व पद प्रधान होता है, ठीक है, पूर्व पद प्रधान होता है। इसके अलावा कई बार कह देंगे पूर्व कोई प्रथम पद भी कह देंगे, क्योंकि पहले का मतलब प्रथम भी होता है, तो प्रथम पद क्या होता है, प्रधान होता है, ठीक है, ये भी कह सकते हैं हम। तो <clears throat> एक एक पहचान तो इसकी होती है ये। दूसरी पहचान क्या होती है इसकी, दूसरी पहचान की अगर बात करें, दूसरी पहचान क्या होती है, तो इसमें जो अव्ययी भाव के उदाहरण होते हैं ना, उदाहरण, तो अव्ययी भाव में नपुल्लिंग वाले उदाहरण होते हैं। मतलब अव्ययी भाव के, ये ध्यान रखना कि अव्ययी भाव के, अव्ययी भाव के उदाहरण, अव्ययी भाव के उदाहरण जो हैं वो क्या होते हैं, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग नहीं होते। पुल्लिंग और स्त्रीलिंग क्या है, नहीं होते हैं, ठीक है, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग नहीं होते हैं। क्लियर है इतनी बात। नंबर तीन पर पुल्लिंग नहीं होगा, स्त्रीलिंग होगा, मतलब नपुल्लिंग होगा या नपुंसकलिंग होगा, ठीक है। इसके अलावा क्या होता है कि अविकारी शब्दों की आवृत्ति योजक चिन्ह के साथ होती है। अविकारी शब्द, ऐसे शब्द जिनका लिंग वचन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, उनको क्या कहा जाता है, अविकारी शब्द। तो हम कह सकते हैं क्या, हम कह सकते हैं कि अविकारी, अविकारी शब्दों की आवृत्ति, अविकारी शब्दों की जो आवृत्ति होती है, अविकारी शब्दों की जो आवृत्ति होती है योजक चिन्ह के साथ होती है। किसके साथ? योजक चिन्ह के साथ होती है, योजक चिन्ह के साथ होती है, ठीक है। अविकारी शब्दों की आवृत्ति योजक चिन्ह के साथ होती है, ये वाली बात क्लियर हो रही है आपको, ठीक है। अविकारी शब्दों की आवृत्ति किसके साथ होती है? योजक चिन्ह के साथ होती है, ठीक है। जैसे अविकारी शब्दों की हम बात करें किस तरीके से होगा, तो तब आपको देखना पड़ेगा। जैसे उदाहरण चल रहा है आपका धीरे धीरे, वो बोलेगा कि अब बताओ इसमें कौन सा आपका आ, समास है, तब क्या कहोगे, धीरे आपका अव्यय शब्द है, अव्यय शब्द है और इनके बीच में योजक चिन्ह आ गया, तो इसका मतलब क्या हो गया, अविकारी। ठीक है, क्लियर हो गया आपका ये है। इसके अलावा और बात करूं इसका मतलब और क्या हो सकता है, तो आप ये भी कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं, और आप ये भी कह सकते हैं कि अव्ययी भाव का मतलब क्या होता है। जैसे मैंने कहा अव्ययी भाव, अव्ययी भाव का मतलब क्या है? अव्ययी भाव का तो आप कहोगे कि सर अ प्लस व्यय, इसका मतलब ये है, और प्लस भाव। आ का मतलब तो आ है, बिना है, बिना, व्यय का मतलब होता है खर्च, और भाव तो बिना, ठीक है, या खर्च हो, जहाँ पर बिना खर्च होना क्या हो पाया जाए, जहाँ पर बिना खर्च होना पाया जाए उसे क्या कहेंगे? उसे कहेंगे आप अव्ययी समास। क्या कहेंगे उसको? अव्ययी समास कहेंगे। क्या कहेंगे उसको? अव्ययी समास कहेंगे। ठीक है, अव्ययी समास कहेंगे। क्लियर है अव्ययी समास के बारे में? अब इसके कुछ उदाहरण देख लेते हैं। जैसे वो बोलेगा आपका कि एक शब्द लिखा हुआ है दुष्परिणाम। दुष्परिणाम में कौन सा समास है? तो क्या कहोगे सर दुष्परिणाम में कौन सा समास है? तो आप कह सकते हैं कि दुष प्लस परिणाम। तो दुष क्या हो गया आपका उपसर्ग, और ये क्या हो गया आपका प्रत्यय। उपसर्ग प्रत्यय वाले जो समास होते हैं वो भी तो आपके जो है अव्ययी भाव समास होते हैं। इसकी एक पहचान ये भी तो होती है, इसकी एक पहचान ये भी होती है कि इसमें पहला पद जो है क्या होगा, पहला पद उपसर्ग होता है, ठीक है, और दूसरा पद हमेशा जो है क्या होता है, प्रत्यय होता है। पहला पद उपसर्ग होगा, दूसरा पद प्रत्यय होगा, ठीक। पहला पद उपसर्ग होगा, दूसरा पद जो है वो क्या होगा, प्रत्यय होगा। उसे क्या कहा जाएगा, उसे ही कहा जाएगा दुष्परिणाम। क्या कहा जाएगा उसे? दुष्परिणाम। या आपका दुष हो गया उपसर्ग, परिणाम हो गया प्रत्यय, तो दोनों मिलकर क्या बन गया, दुष्परिणाम। तो इसमें कौन सा हो गया, अव्ययी भाव समास हो गया। जैसे आ, एक उदाहरण और है, जैसे आप कह सकते हैं उपवन। उपवन, तो इसमें उपसर्ग क्या हो गया, उप, और वन जो है वो क्या हो गया, प्रत्यय। तो ये हो गया आपका अव्ययी भाव समास। ऐसे ही आपका जैसे एक शब्द और है अभ्युदय। अभ्युदय, जो अभी उदय हुआ हो तो उसको कहते हैं अभ्युदय। तो ये हो जाएगा अभि प्लस उदय, तो क्या हो गया, अभि हो गया उपसर्ग, उदय हो गया प्रत्यय, तो ये हो गया आपका अव्ययी भाव समास का उपसर्ग और निपात, उपसर्ग वाला एग्जाम्पल। ठीक, दूसरा कई बार आपसे पूछ सकता है निपात को लेकर भी कि निपात वाले जो उदाहरण है वो किसमें आते हैं। तो आप ये भी कह सकते हैं कि सर निपात वाले जो होते हैं उदाहरण वो किसमें आएंगे, निपात वाले उदाहरण हमेशा जो आएंगे वो आएंगे आपके अव्ययी भाव समास में। जैसे निपात, जिस पर लिंग वचन कारक का प्रभाव नहीं पड़ता उसको निपात कहते हैं। ठीक है, किस किस कहते हैं निपात? जिस पर लिंग वचन कारक का कोई प्रभाव नहीं पड़ता उसे निपात कहते हैं। जैसे यथा प्लस शक्ति, यथाशक्ति का मतलब होता है शक्ति के अनुसार, यथा का मतलब होता है अनुसार। क्या होता है यथा का मतलब होता है अनुसार। तो यथा क्या हो गया इसमें, आ, किसी के साथ भी लगा दो लिंग वचन कारक का इस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, तो ये हो जाएगा यथा शक्ति, शक्ति के अनुसार। ठीक, यथा वाला, तथा वाला, यथा वाला कोई भी हो उसमें क्या होता है कि सभी के सभी में आपका, सभी के सभी में आपका क्या होगा, आ, कह सकते हैं निप, आ, यथा और तथा और इति, ये जो है जिसमें जो भी आएंगे वो अव्ययी भाव समास में आएंगे। जैसे तथा प्लस योग्यता, तथा प्लस योग्यता, तो कह दोगे आप किसके अनुसार, योग्यता के, योग्यता के अनुसार, योग्यता के अनुसार। जैसे भर प्लस पेट, पेट भरने तक, तो इसको कह दोगे क्या, भर पेट। वो पूछेगा भर पेट में बताओ कौन सा समास है, अव्ययी भाव समास। जैसे भरपूर होता है, भर प्लस पूर, क्या हो गया, भरपूर। भरपूर में कौन सा समास है, तो आप कह दोगे सर भरपूर में समास हो गया आपका अव्ययी भाव समास। जैसे कहते हैं ना भरसक, जितनी ताकत हो उतना, भर प्लस सक हो जाएगा भरसक। ठीक है, क्या हो जाएगा ये, भरसक, क्या हो जाएगा भरसक। तो क्वेश्चन किस तरीके से बनेगा, क्वेश्चन ये बनेगा कि तथा योग्यता में कौन सा समास है, तथा योग्यता में कौन सा समास है, तब क्या कहोगे आप, तो तथा योग्यता में अव्ययी भाव समास है। तथा योग्यता में कौन सा अव्ययी भाव जो है क्या है, समास है। ठीक है, तथा योग्यता में क्या है, अव्ययी भाव समास है। ठीक, इसके बाद क्या है, इसके बाद आता है जैसे अव्यय वाले और ले लो, अव्यय, अव्यय भी ऐसे ही होते हैं जैसे निपात होता है यार, अव्यय थोड़ा सा ही अंतर होता है इनमें, ज़्यादा अंतर नहीं होता। तो अव्यय की बात करते हैं तो अव्यय में क्या आएगा, जैसे इन पर भी लिंग वचन कारक का कोई खास प्रभाव नहीं पड़ता। जैसे एक शब्द है आपका आ, अभी, और ये लिख दिया प्लस तक, तो क्या कहोगे आप? आप कहोगे अभी तक। तो अभी जो है वो चाहे किसी लड़के के साथ एक वचन, चाहे कि बहुवचन, चाहे एक वचन बहुवचन, किसी के साथ भी इसका यूज कर दो, वो अभी ही रहेगा। तो ये अव्यय है जिसका लिंग वचन कारक पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, उसको अव्यय कहते हैं। तो अभी प्लस तक तो क्या हो जाएगा, अभी तक में हो जाएगा अव्ययी भाव समास। जैसे आपका एक आता है जल्दी जल्दी, कुछ कह रहे हैं जल्दी जल्दी पढ़ाओ सर, तो जल्दी प्लस जल्दी तो क्या हो सकता है, ये हो सकता है इस तरीके से जल्दी जल्दी। और हमने अभी थोड़ी देर पहले एक पॉइंट पढ़ा था कि जब अव्यय शब्दों के बीच में योजक चिन्ह आता है तब क्या होता है, आपका अव्ययी भाव समास होता है। जैसे हमारे यहाँ कहते थे अलैदा अलैदा, अलैदा का मतलब होता है अलग, अलग अलग, ठीक है, क्या होता है अलग अलग, अलग प्लस अलग, तो क्या हो जाएगा अलग अलग, अलग अलग लड़कियाँ, अलग अलग लड़के, ठीक है। और जैसे धीरे प्लस धीरे तो क्या हो जाएगा धीरे धीरे, धीरे प्लस धीरे क्या हो जाएगा धीरे धीरे। तो ये हो गया आपका इस तरीके से अव्ययी भाव समास। क्या हो गया आपका, ये हो गया आपका अव्ययी भाव समास। क्लियर है बात, क्लियर है बात, बतलाओ जरा, क्लियर है? चलो क्लियर है तो बढ़िया बात है। चलो एक और बचा अव्ययी भाव का, एक और होता है। कुछ शब्द ऐसे होते हैं जैसे अव्ययी भाव से द्वंद्व समास में भी पूछ लेता है कि अव्ययी भाव से द्वंद्व समास कैसे बनेगा, तो ये और सीख लो कि अव्ययी भाव से, अव्ययी भाव से क्या बनाना, द्वंद्व समास बनाना। अव्ययी भाव से क्या करना, अव्ययी भाव से द्वंद्व समास क्या करना, बनाना। अव्ययी भाव से द्वंद्व समास बनाना। जैसे दिनों दिन, तो क्या हो जाएगा ये, अब ये क्या है, अव्ययी भाव है दिनों दिन, तो इसको कैसे बनाएंगे, दिन दिन। ये आपका जो है इधर वाला जो बना रहा हूँ मैं, ये बनना है द्वंद्व समास, ठीक है। अगर आया दिनों दिन तो अव्ययी भाव समास, अगर आया दिन दिन तो क्या हो गया, द्वंद्व समास। जैसे रातों रात, तो क्या हो जाएगा ये, रात रात, ठीक है, क्या हो गया इसमें, द्वंद्व समास हो गया। जैसे हाथों हाथ, हाथ में होता है ना हाथों हाथ, तो क्या हो जाएगा, हाथ हाथ। हम्म हम्म बात तो बातों बात भी हो तो हो सकता है, कानों कान, बात बात, कानो कान, तो हो जाएगा कान कान। क्लियर है? एक चीज़ का ध्यान रखना कि अविकारी शब्द होगा तभी अव्ययी भाव समास होगा। नोट करके लिख लेना ये वाला पॉइंट कि अविकारी शब्द होगा, अविकारी शब्द होगा, ठीक है, समझ में आ रही बात? क्या होगा? अविकारी शब्द होगा तभी क्या होगा आपका? अव्ययी भाव समास होगा, अव्ययी भाव समास होगा। अगर आपका क्या नहीं हुआ, अविकारी शब्द नहीं हुआ, तो आपका अव्ययी भाव समास भी नहीं होगा। ये वाली बात ध्यान रखना। जैसे आपका शब्द अभी आया, जैसे राहुल अभी अभी आया है, तो एक शब्द आ गया अभी अभी, ये अविकारी शब्द है। जैसे मोहिनी अलग अलग, मोहिनी और रोहिणी अलग अलग रास्ते से आई, तो शब्द क्या हो गया? अलग अलग। जल्दी जल्दी खाना खाओ, जल्दी जल्दी, ठीक है। धीरे धीरे दौड़ो, ये हो गया लो। अब क्वेश्चन आया जैसे मोहन, मोहन धीरे धीरे दौड़ता है, मोहन धीरे धीरे दौड़ता है, तब क्या कहेंगे कि वो बोलेगा कि धीरे धीरे में कौन सा समास है, तो आपको हो गया धीरे धीरे कैसा शब्द है, अविकारी शब्द है, तब ये क्या हो जाएगा आपका अविकारी शब्द है, तो तब क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका अव्ययी भाव समास। ठीक, क्लियर है। चलो अब पढ़ेंगे हम अगला जो क्लास में पढ़ेंगे द्वंद्व समास।